Dosto Es video me हम बात करेंगे जियो के बारे में। Jio Fiber आप कैसे लगा सकते हैं आपके घर में, अगर आपके यहाँ जियो अवेलेबल है, जियो की सर्विस अवेलेबल है Jio Fiber की, और आपको ब्रॉडबैंड कनेक्शन की रिक्वायरमेंट है और आप चाहते हैं कि उसको लगाना, बट अप्लाई करने से पहले आपको सारे क्वेश्चन के आंसर चाहिए, जैसे कि क्या Installation Charges होंगे, क्या प्लान होंगे, क्या Security Deposit लगेगा। ये सब मैं इस वीडियो में आपके सारे जो क्वेश्चन है वो क्लियर करने वाला हूँ आफ्टर this Intro. दोस्तों मैंने लास्ट वीडियो में एयरटेल के बारे में बताया था, इस वीडियो में मैं वही सारे क्वेश्चन, उसी तरह की जो पूरी प्रोसेस है वो सब कुछ जियो में जो होती है वो जियो के बारे में बताने वाला हूँ। अगर आपके यहाँ भी जियो अवेलेबल है तो आप बड़ी आसानी से जियो कनेक्शन जो है वो फाइबर कनेक्शन ले सकते हैं। कैसे लेना है वो मैं आपको जियो की वेबसाइट में जाके बताता हूँ पूरी डिटेल में।
दोस्तों जियो की जो फाइबर ब्रॉडबैंड है उसको अप्लाई करने के लिए आपको उसकी वेबसाइट ओपन करनी पड़ेगी। तो जो जो वेबसाइट है वो है जियो डॉट कॉम। मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपके पास मोबाइल है, मोबाइल से अप्लाई करना चाहते हैं तो ऐप से कैसे अप्लाई कर सकते हैं, जो माई जियो की ऐप आती है वो भी मैं आगे बताऊंगा। इस वीडियो को कंटिन्यू करिए अगर आप डेस्कटॉप पे नहीं है तो दोनों यूज़र हैं हमारे, इसलिए मैं दोनों तरीके बता रहा हूँ। आप डेस्कटॉप से इस तरह से अप्लाई कर सकते हैं और अगर आपके पास कोई मोबाइल फ़ोन है तो उसके ऐप के थ्रू आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास ऐप नहीं है तो क्रोम में जाके सेम वेबसाइट ओपन करके आप सेम तरीका भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी हम जाते हैं यहाँ पर ये वेबसाइट जियो डॉट कॉम। जैसे आप जियो डॉट कॉम ओपन करेंगे तो देखिए यहाँ पर सबसे ऊपर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, ये वाला Jio Fiber. इस पर आपको क्लिक करना है। मैं जैसे इस पर क्लिक करूँगा तो Jio Fiber की एक अलग साइट खुल जाएगी। तो Jio dot com slash fibre, यहाँ पर आपको अलग अलग प्लान दिखाई देंगे, जो कि सबसे पॉपुलर है डेढ़ सौ एम बी पी एस का ट्रिपल नाइन में, और मंथली प्लान है ये सारे, आपको मंथली यहाँ पर पे करना पड़ेंगे। और ट्रिपल नाइन में आपको यहाँ पर मंथ, इसमें आपको जो बहुत सारी सर्विसेज मिलती है वो काफ़ी अच्छी मिलती है, जैसे कि अमेज़ॉन प्राइम की जो सर्विस है, लास्ट वीडियो में मैंने गलती से बोल दिया था कि वन ईयर के लिए मिलेगी, वन ईयर की थाउजेंड रुपीज़ की होती थी अमेज़ॉन प्राइम की, बट वो वन ट्वेंटी नाइन की पर मंथ की होती थी। अब one twenty nine per month तो प्राइम में चला गया। अब डिज्नी प्लस हॉटस्टार भी समथिंग इतने की आती है, दो सौ तीन सौ रुपये की, मुझे एग्जैक्टली पता नहीं है, तो लगभग यहाँ पर चला गया। और ये जो प्लान दे रहे हैं हमें तीस दिन के लिए, ये भी एक अलग बात है। तो देखिए इतने सारे प्लान है, उसके अलावा और भी आप चूज़ कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर और भी Plans आपको देखने को मिलते हैं, जो कि है ट्रिपल नाइन का ऑलरेडी बता चुका हूँ, सिक्स डबल नाइन का इसमें आपको हंड्रेड एम बी पी एस की स्पीड मिलेगी, थ्री डबल नाइन का इसमें आपको थर्टी एम बी पी एस की स्पीड मिलेगी, और पंद्रह सौ रुपये का समथिंग का है, इसमें आपको तीन सौ एम बी पी एस की स्पीड मिलेगी, पच्चीस सौ का पाँच सौ एम बी पी एस की स्पीड मिलेगी, चार हज़ार का वन जी बी पी एस की स्पीड मिलेगी, साढ़े आठ हज़ार का इसमें भी वन जी बी पी एस की स्पीड मिलेगी, पर इसमें जो है वो डेटा कैप आपको देखने को मिलती है। अब एक बात यह है कि यहाँ पर आपको कोई भी डेटा कैप देखने को नहीं मिलती है किसी भी प्लान में। ये एक अच्छी बात है जियो की कि यहाँ पर आपको कोई लिमिट नहीं मिलती। जैसे कि हम एयरटेल की बात करें, मैं एयरटेल यूज़ करता था पहले, तो वहाँ पर मुझे तीन टी बी की डेटा कैप देखने को मिलती थी, यानी कि तीन टी बी के बाद मेरी स्पीड ऑटोमेटिकली स्लो हो जाती थी। ब्रॉडबैंड में भी यहाँ पर मैं ब्रॉडबैंड की बात कर रहा हूँ तो ब्रॉडबैंड में भी ऐसा होता था, फाइबर में और कॉपर में भी। अगर हम बात करें बी एस एन एल की, तो बी एस एन एल में भी अभी मैंने लिया है, आपको वीडियो बना के बताया मैंने, उसमें भी मेरे को जो है वो तीन टी बी यानी कि तीन हज़ार तीन सौ जी बी के बाद आ, मेरी स्पीड कम हो जाएगी, यानी कि इतना ही डेटा मिलता है, उसके उसके अलावा ज़्यादा डेटा नहीं मिलता। अब इसमें आपको कोई भी लिमिट नहीं मिलती है। देखिए अनलिमिटेड बता रहा है ये, डेढ़ सौ एम बी में अनलिमिटेड, आप महीने भर दिन रात चलाओ, कोई भी लिमिट नहीं है, इतनी ही स्पीड रहेगी। तो ये आप बात ध्यान रखिए यहाँ पर कि इसमें लिमिट नहीं है, ये एक अच्छी बात है। दूसरी बात यहाँ पर ये सारे प्लान मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। उसके अलावा यहाँ पर जो कुछ डिफरेंस है प्लान में वो मैं बता देता हूँ आपको। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ये जो दो प्लान है इसमें आपको कोई भी एडिशनल सब्सक्रिप्शन नहीं मिलती है, यानी कि ये दोनों प्लान लेते हैं तो आपको कोई एड ऑन वगैरह नहीं मिलते हैं। अगर आपको एड ऑन वगैरह चाहिए तो फिर आपको ट्रिपल नाइन वाले प्लान से स्टार्ट करना पड़ेगा। अगर आपको टीवी भी चाहिए तो भी आपको ट्रिपल नाइन वाले प्लान से स्टार्ट करना पड़ेगा। तो ये यहाँ पर डिफरेंट है। और जो ट्रिपल नाइन है इसमें एक सर्विस ऐड हो जाती है आपकी जो अमेजोन प्राइम है ये, बाकी जो दूसरे जो नॉर्मल जियो की जो ऐप है सारी उसकी सब्सक्रिप्शन तो इनमें भी मिल जाती है, तो वो कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा जो पंद्रह सौ रुपये वाला प्लान है उसमें आपको एक नेटफ्लिक्स की सब्सक्रिप्शन भी ऐड हो जाती है, तो ये एक अच्छी बात है। अब बात करते हैं यहाँ पर Security Deposit की, जो कि बहुत सारे लोग वेट कर रहे थे यार कि ये कब बताएगा। तो देखिए ध्यान से अगर आप पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको सब कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेगी। अब इसमें दो कंडीशन होती है। अगर आपको फोर के जो सेटअप बॉक्स आता है, जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है देखिए फोर के सेटअप बॉक्स अगर आप ले रहे हैं, साथ में इंटरनेट भी ले रहे हैं, तो प्लान आपको स्टार्ट करना पड़ेगा ट्रिपल नाइन से, तभी आप ये सब सर्विस जो है वो ले सकते हैं। इन दोनों में आपको सेटअप बॉक्स वगैरह नहीं मिलते हैं, इनमें नहीं आता है वो, ठीक है। तो अगर आप ये वाला प्लान लेंगे तो आपको स्टार्टिंग के तीस दिन तो कुछ नहीं देना है, तीस दिन एकदम फ्री है, तीस दिन में आपको कुछ नहीं देना है, सिर्फ आपको Security Deposit देना है पच्चीस सौ रुपये का। Security Deposit रहेगा आपका पच्चीस सौ का अगर आप ये वाला प्लान लेते हैं तो, और साथ में सेटअप बॉक्स लेते हैं तो, अगर सेटअप बॉक्स नहीं लेते हैं तो आपका Security Deposit हो जाएगा पंद्रह सौ रुपये। तो ये ध्यान से समझ लीजिए आप, पंद्रह सौ रुपये Security Deposit कब होगा, जब आप जो है सेटअप बॉक्स नहीं लेंगे, सेटअप बॉक्स लेंगे जिससे आप टीवी चलाते हैं वो लेंगे, और साथ में ट्रिपल वन वाला प्लान लेंगे तो आपको यहाँ पर जो है Security Deposit देना पड़ेगा पच्चीस सौ रुपये। अब वो Security Deposit कब आपको Refund होगा, अगर आप एक महीना जो फ्री ट्रायल मिलता है आपको, एक महीना ये सभी प्लान में फ्री ट्रायल मिलता है आपको, एक महीने के कोई भी पैसे नहीं देना है, अभी भी वो चल रहा है, मैंने कंफर्म किया है, आज ही मेरी बात हुई है, आज तारीख है अट्ठाईस छः, अट्ठाईस तारीख को ही मेरी बात हुई है, अट्ठाईस छः दो हज़ार इक्कीस आज ही मेरी बात हुई है। वो फ्री दे रहे हैं एक महीने का, जो कि ट्रायल है फ्री, जैसे कि लिखा हुआ आ रहा है यहाँ पर, तो ये कोई पुराना नहीं है। तो आपको Security Deposit देना है पच्चीस सौ रुपये। अब एक महीने बाद आप सोचते हैं कि यार मुझे कनेक्शन नहीं चाहिए, मुझे बंद करवाना है, तो आप बंद करवा के आपका जो पच्चीस सौ रुपये आपने दिया है वो ले सकते हैं, और वो सारा इंस्ट्रूमेंट वगैरह वायर वगैरह सब हटा देंगे आपके यहाँ से। ये कंडीशन होगी। दूसरी कंडीशन, अब मान लो आपको यूज़ करना है, आपने एक महीना फ्री में यूज़ कर लिया, अब दूसरे महीने आपको रिचार्ज कराना पड़ेगा। अब रिचार्ज जब आप कराएंगे तो आपको खुद से रिचार्ज कराना पड़ेगा, ये बाय now पे क्लिक करके आपको आपका नंबर वगैरह मिल जाएगा, साथ में उस जो फ्री ट्रायल लेगा उसमें नंबर मिल जाएगा, उस नंबर पे थ्रू आप जैसे बाय now पे क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पर वो पूछेगा आपसे कि नंबर क्या है आपका, ये देखिए एंटर योर जियो नंबर, नंबर डालिए, सबमिट करिए, पेमेंट करिए, ये रिचार्ज हो गया। बहुत ही सिंपल तरीका है, ठीक है। अब हम वापस आते हैं पीछे। ये इसी तरह से चलता रहेगा एवरी मंथ। अब मान लो आपको एक साल बाद जो आपका जो ये आपको पसंद नहीं आ रहा है, एक साल बाद आपको कनेक्शन कटवाना है, तो जब भी आप कनेक्शन कटवाएंगे आपको जो अमाउंट है वो पूरा Refund हो जाएगा, उसमें से एक रुपया भी नहीं कटेगा, पूरा टोटल जो अमाउंट है वो Refund हो जाएगा। और आपका जो वहाँ पर लगा था मोडेम वगैरह, शायद वो भी आप रख सकते हैं और शायद वो ले जा भी सकते हैं, दोनों कंडीशन कुछ भी हो सकती है। ये कंफर्म नहीं है क्योंकि मैंने पूछा नहीं, क्योंकि अच्छा नहीं लगता इसलिए। बट एयरटेल की अगर हम बात करें तो एयरटेल में वो मोडेम दे देते थे क्योंकि हम ऑलरेडी उनको पैसे दे देते थे। तो अगर आपको Refund चाहिए, ये केस भी हो सकता है, अगर आपको Refund चाहिए तो आपको मोडेम देना पड़ेगा, Refund नहीं चाहिए तो आप मोडेम रख सकते हैं, ये कंडीशन भी हो सकती है। अगर आपको कनेक्शन चालू रखना है आपका तो सिर्फ एक महीना रिचार्ज करवाना ही पड़ेगा आपको। जैसे एक महीना तो आपने फ्री ट्रायल कर लिया, उसके बाद एक महीना और रिचार्ज करवाना है कोई भी अमाउंट से, यानी कि आप थ्री नाइन्टी नाइन से भी करवा सकते हैं, सिक्स नाइन्टी नाइन से भी करवा सकते हैं, ट्रिपल नाइन से भी करवा सकते हैं, ठीक है। आपको कोई भी फर्स्ट रिचार्ज तो करवाना कंपलसरी है, अदरवाइज़ आपका कनेक्शन डिस्कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको करवाना है एक महीना। अब एक महीने बाद आपको मान लो दूसरे महीने से आपको रिक्वायरमेंट नहीं है कनेक्शन की, ब्रॉडबैंड की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो आप दो महीने तक बंद भी रख सकते हैं। दो महीने बंद रखा, फिर तीसरे महीने से वापस रिचार्ज करा लिया, ये भी कर सकते हैं। और ऐसा कितने भी टाइम तक आप कर सकते हैं, मतलब आपको साल भर नहीं चाहिए कनेक्शन, मत रिचार्ज करिए, नेट नहीं चलेगा, बस ये होगा, नेट नहीं चलेगा, फ़ोन नहीं लगा सकते हैं, ये होगा। ऐसा नहीं होगा कि वो आपका कनेक्शन वहीं से काट देंगे, जैसे ही आप रिचार्ज करेंगे वापस आपका कनेक्शन चालू हो जाएगा। जैसे कि फ़ोन में होता था पहले, फ़ोन में अभी क्या होता है, मोबाइल में सिम जो हम लेते हैं प्रीपेड सिम, उसमें ऐसा होता है कि नब्बे दिन तक अगर हम रिचार्ज नहीं कराते तो हमारा इनकमिंग आउटगोइंग बंद हो जाती है, बट कनेक्शन तो चालू रहता है, सिम तो चालू रहती है। उसी तरह से इसमें भी है, अगर आप रिचार्ज नहीं करवाएंगे तो आपकी जो सिम है वो आपके पास है, सब कुछ चालू रहेगा, आप फ़ोन नहीं लगा सकते, इंटरनेट यूज़ नहीं कर सकते। अब ऐसा सिर्फ हम मोबाइल में तो नब्बे दिन तक कर सकते हैं, नब्बे दिन बाद वो नंबर ही बंद हो जाएगा और दूसरों को चले जाएगा। बट जियो जो फाइबर कनेक्शन है इसमें नंबर ना बंद होगा ना कुछ भी नहीं होगा, वो साल भर तक चलता रहेगा। कभी भी आप रिचार्ज कराएं, साल भर बाद, दो साल बाद उसमें रिचार्ज कराएंगे, वापस से चालू हो जाएगा आपका internet. With in one hour या हाफ एन आवर में आपका इंटरनेट चालू हो जाएगा रिचार्ज कराने के बाद, जैसे डिश टीवी में होता है, डिश टीवी में आप रिचार्ज कराते हैं उसी तरह से ये भी काम करता है प्रीपेड में। अब बात करते हैं पोस्टपेड की। तो जैसे आप पोस्टपेड पे अगर आप आते हैं तो यहाँ पर थोड़ा सा सीन चेंज है, यहाँ पर कोई Security Deposit नहीं लगेगा आपका, बट आपको अमाउंट पहले पे करना पड़ेगा तेईस सौ, मतलब चौबीस सौ रुपये मान लो इसको, चौबीस सौ रुपये प्लस जीएसटी। तो चौबीस सौ रुपये आपको अमाउंट पहले पे करना पड़ेगा और इसमें कोई भी Security Deposit नहीं लगेगा। चौबीस सौ रुपये आप पे करेंगे, सिक्स महीने तक आपका प्लान चलता रहेगा अनलिमिटेड थर्टी एम बी पी एस वाला। ये एक अच्छी बात है। इसमें आपको अगर आप ऐसा करेंगे तो पंद्रह दिन का एक्स्ट्रा मिल जाएगा, छः महीने प्लस फिफ्टीन डेज़ एक्स्ट्रा मिल जाएंगे अगर आप ऑलरेडी ये करते हैं तो। इसमें भी आपको जो है अगर आप ये वाला लेते हैं सिक्स महीने वाला तो इसमें भी पंद्रह दिन एक्स्ट्रा मिल जाएंगे। तो इसी तरह से ये काम करता है प्रीपेड पोस्टपेड दोनों में।
अब मोडेम की बात करें तो मोडेम वो खुद देंगे आपको, और उसमें ऐसा नहीं है कि आप डेढ़ सौ वाला प्लान ले रहे हैं तो मोडेम लगा जो है वो आपको आपके जो लगा हुआ है उसमें भी वर्क करेगा। अगर आप यहाँ पे पाँच सौ वन जी बी वाला लेंगे तो सेम मोडेम में वन जी बी वाला ही प्लान चल जाएगा, आपको मोडेम चेंज करवाने की ज़रूरत नहीं है। वो आजकल ऐसा ही मोडेम दे रहे हैं जिसमें वन जी बी तक वो सपोर्ट करता है, बस वो लिमिट कर देते हैं आपको बैक एंड से आपकी स्पीड को। तो ये यहाँ पर डिफरेंस है। तो प्लान की डिटेल आपको बता चुका हूँ। इंस्टॉलेशन चार्ज कोई भी नहीं है, Security Deposit है वो आपको देना पड़ेगा पंद्रह सौ रुपये अगर आप सेट टॉप बॉक्स नहीं लेते हैं तो। अगर सेट टॉप बॉक्स लेते हैं तो पच्चीस सौ रुपये, जो कि दोनों रिफंडेबल है, एक महीने तक फ्री है। पूरी डिटेल बता चुका हूँ। अब बात करते हैं डॉक्यूमेंट्स की। कनेक्शन लेने के लिए आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो देखिए, अगर आप सेम एड्रेस पे ले रहे हैं जो आपके आधार कार्ड पे, मतलब आपका आधार कार्ड लगेगा, आधार कार्ड पे जो एड्रेस है उसी एड्रेस पे आपको ये कनेक्शन चाहिए, तो सिर्फ आपका आधार कार्ड लगेगा और कुछ भी नहीं लगेगा। आधार कार्ड नंबर भी लग सकता है या फिर फोटोकॉपी भी लग सकती है, तो वो आप रेडी रखिए और कुछ भी नहीं। अगर आप ऐसे एड्रेस पे ले रहे हैं जहाँ रेंट पे रहते हैं और आपका आधार कार्ड से वो एड्रेस मैच नहीं करता है, तो फिर उस केस में आपका आधार कार्ड तो लगेगा ही, साथ में जो भी पड़ोसी हैं आपके या फिर जो मकान मालिक है उनका नाम और फ़ोन नंबर सिर्फ वो लगेगा और कुछ भी नहीं लगेगा। उनका कोई डॉक्यूमेंट नहीं लगेगा, उनका नाम या फ़ोन नंबर लगेगा। या फिर अगर आपके पास उस जहाँ रहते हैं रेंट से वो रेंट एग्रीमेंट है तो आधार कार्ड के साथ वो रेंट एग्रीमेंट की फ़ोटोकॉपी आप लगा सकते हैं, वो कोई इशू नहीं है। सिर्फ इतना यहाँ पर जो है वो डॉक्यूमेंटेशन होगा और कुछ भी नहीं होगा, जिसको के वाई सी बोलते हैं। आधार कार्ड नहीं है आपके पास, आधार कार्ड के अलावा आप ड्राइविंग लाइसेंस या वोटर आईडी ये भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये यही डॉक्यूमेंट लगेंगे और कुछ भी नहीं लगेगा। अब हम अप्लाई कैसे करते हैं वो देख लेते हैं। बुक करना है, फर्स्ट टाइम है, तो ये यहाँ जा सकते हैं आप, जो हम नॉर्मली jio fiber पे गए थे, और ये जो बुक नाउ का ऑप्शन आ रहा है इस पर, ये देखिए यहाँ पर बुक नाउ का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे बुक नाउ पे क्लिक करेंगे। मैं ये सिक्स मंथ वाला प्लान जो है वो चूज़ कर लेता हूँ, या फिर मुझे सिक्स मंथ वाला हंड्रेड एम बी पी एस वाला प्लान चाहिए, तो मैं क्या करता हूँ बुक नाउ पे क्लिक करता हूँ। सिंपल सी डिटेल पूछ रहा है, सिर्फ आपका नाम और आपका मोबाइल नंबर। नाम और मोबाइल नंबर मैं फिल कर देता हूँ। तो देखिए नाम मोबाइल नंबर डाल दिया। अब जनरेट ओटीपी पे क्लिक करूँगा तो ये देखिए यहाँ पर आ, मेरे फ़ोन पे ओटीपी आ जाएगा। तो मैं इसको ओटीपी डाल के जो है वो आगे प्रोसेस करता हूँ। ये मैंने वैलिड पे क्लिक किया, वैलिड हो गया। अब ये यहाँ पर मेन जो है वो एड्रेस पूछ रहा है मेरा, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेप होती है। अगर आपको जहाँ चाहिए वहीं का एड्रेस आपको डालना पड़ेगा। फोर फाइव मुझे जहाँ चाहिए वहाँ का मैं एड्रेस डाल रहा हूँ। तो ये ये मेरा मैंने पूरा एड्रेस फिल कर दिया है। ऑब्वियसली बात है आपको नहीं दिख रहा होगा फॉर प्राइवेसी रीज़न। और यहाँ पे आपको एग्जैक्ट एड्रेस डालना है, और अगर एग्जैक्ट नहीं भी डाल सकते हैं तो पिन कोड एग्जैक्ट डाल दीजिएगा, वो फिर आपको कॉल करेंगे और उस कॉल पे आपसे आपका एग्जैक्ट एड्रेस पूछ लेंगे। तो मैं सबमिट पे क्लिक करता हूँ, और जैसे मैंने सबमिट पे क्लिक किया, जैसे आप देख पा रहे हैं कुछ प्रोसेस हो रहा है। अब देखिए मेन प्रॉब्लम यहाँ पे आती है, ये आपको डायरेक्टली बोल देगा कि अगर आपके यहाँ फिजिबल होगा तो वो चेक कर लेगा उसी टाइम पे आपकी जो है पिन कोड आप जो डालेंगे उसकी, उसके थ्रू, और आपको बोल देगा कि आपके यहाँ पर अभी फाइबर अवेलेबल ही नहीं है। इस तरह का कुछ आपके पास जो है वो मैसेज आ जाएगा कि कमिंग सून।
अगर आपके यहाँ अवेलेबल होगा तो वो डायरेक्टली बोल देगा कि आप, आपने सक्सेसफुली इसके लिए रजिस्टर कर लिया है, ठीक है। और उसके बाद जो है आपके पास कॉल आएगा और वो पूरी डिटेल लेंगे आपके पास आपसे कि कौन सा प्लान चाहिए, क्या चाहिए, एड्रेस क्या है एग्जैक्ट, क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन लगेंगे, क्या इंस्टॉलेशन चार्ज होंगे, आ, कितना डिस्टेंस तक आपको वो दे सकते हैं, कौन सा मॉडेम मॉडेम चाहिए नहीं चाहिए आपके पास है, वो सब कुछ आपसे डिटेल ले कॉल पे, वो सब कॉल पे होता है, सेम एयरटेल की तरह वो सब कॉल पे होता है। तो उसके बाद जो है वो आपके पास वो आएंगे डायरेक्टली इंस्टॉल करके चले जाएंगे। तो बस इतनी प्रोसेस होती है जियो के लिए। अगर आपके यहाँ नहीं है कनेक्शन, जैसे कि मेरे केस में मेरे यहाँ पे भी नहीं है अभी अवेलेबल जियो का, तो उस केस में आपको क्या करना है, कैसे आप इंटरनेट यूज़ कर सकते हैं, उसका मैं ऑलरेडी एक डिटेल में वीडियो बना चुका हूँ, तो वो वीडियो आप जाके देख लीजिए, कार्ड में आ रहा होगा वहाँ पर, और वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी मैंने दिया है, वहाँ पर भी आप जाके देख सकते हैं उस वीडियो को। और एक और मैं वीडियो लाने वाला हूँ जिसमें मैं एग्जैक्टली बताऊँगा कि यार आपके पास ब्रॉडबैंड नहीं है तो कैसे आप अच्छे अच्छा इंटरनेट, स्टेबल इंटरनेट यूज़ कर सकते हैं, वो भी आपके स्मार्टफोन की मदद से। तो उसके लिए भी मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको वो वाला वीडियो चाहिए, जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड के साथ में जो Jio Fiber बुक करना चाहते हैं और उनको नहीं पता कैसे बुक करें। अब देखिए दोस्तों, ये तो हो गया, आ, मैंने आपको बता दिया कि ये इस तरह से आप अगर बुक करेंगे और आपके यहाँ अवेलेबल नहीं है तो ये आपको मैसेज मिलेगा। अब मैं बताता हूँ आपको कि अगर आपके यहाँ अवेलेबल है, आपको पता है कि आपके यहाँ अवेलेबल जियो की लाइन है और आप बुक कर रहे हैं, तो क्या प्रोसेस होती है। तो सेम प्रोसेस होगी या नहीं? बिल्कुल सेम प्रोसेस होगी। आपको जो मैसेज मिला है, अभी जो मैसेज मिला है ये वाला, इसके बजाय एक दूसरा मैसेज मिलेगा। तो मैं आपको बता देता हूँ किस टाइप का मैसेज मिलेगा। यहाँ पर मैं बुक करता हूँ Jio Fiber, यहाँ पर देखिए ये बुक नाउ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मैं प्लान चूज़ कर लेता हूँ कोई सा भी। ये मैंने दूसरा वाला प्लान चूज़ कर लिया। अब यहाँ पर मैं मेरा वो वाला एड्रेस डालूंगा जहाँ पर भी Jio Fiber अवेलेबल है। देखिए जैसे ही आप यहाँ पर कोई भी आपका एड्रेस सिलेक्ट करेंगे तो वहाँ पर आएगा Jio Fiber लिखा हुआ। अगर Jio Fiber लिखा हुआ आ रहा है, आप यहाँ पर कोई भी टाइप करेंगे आपका नज़दीकी एड्रेस, तो Jio Fiber लिखा आ रहा है तो समझ लीजिए वहाँ पे आपको हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। ये देखिए ये Jio Fiber लिखा आ रहा है, मतलब कि यहाँ पर आपको अवेलेबल है, हंड्रेड परसेंट आपके यहाँ कनेक्शन लग जाएगा। और अगर नीचे आ रहा है तो समझ लीजिए इसके और इसके बीच में कुछ हंड्रेड मीटर या टू हंड्रेड मीटर की डिफरेंस है और यहाँ पर बहुत जल्दी आ जाएगा। तो देखिए जिस कनेक्ट जहाँ पर अवेलेबल नहीं है वहाँ पर नॉर्मल आएगा, पर जहाँ पर अवेलेबल है वो वहाँ पर इस तरह से कुछ लिखा आएगा। मैं आपको जूम करके बताता हूँ। ये देखिए ये दो एड्रेस हैं, यहाँ पर दोनों जगह आ रहा है और नीचे जो है एड्रेस वहाँ पर नहीं आ रहा है, मतलब कि यहाँ पर अभी कनेक्शन अवेलेबल नहीं है, बट आपको मिल जाएगा, आपके पास में ही है वो कनेक्शन है कि 100-200 मीटर दूर है, बट अभी आया नहीं है, तो उसको आने में थोड़ा टाइम लगेगा। अब वो थोड़ा टाइम साल भर भी हो सकता है, एक महीना भी हो सकता है, कितना भी हो सकता है, वो कोई भी बता नहीं सकता। वो जियो के ऊपर है कि वो कब ला रहा है, कब लाइन डाल रहा है अपनी। तो अगर ये आ रहा है एड्रेस लिखा हुआ, ये यहाँ पर ग्रीन में लिखा आ रहा है Jio Fiber, इस पर आप सिलेक्ट करेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट कनेक्शन मिल जाएगा और आपकी प्रोसेस आगे चली जाएगी।
तो देखिए जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इसी तरह से लिखा जाएगा congratulation Jio Fiber is available in your building. और यहाँ पर वही जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका था कि आपको एक रिप्रेजेंटेटिव उनका कॉल करेगा और आपसे पूछेगा पूरी डिटेल कि कौन सा प्लान चाहिए, आपके यहाँ पर लोकेशन, आपका एड्रेस, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं वो आपको बता देगा, सब कुछ बता देगा डिटेल में। इसी तरह से आप डेस्कटॉप मोड में Jio Fiber बुक कर सकते हैं। अब बात करते हैं हम मोबाइल की। मोबाइल में मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आप बुक कर सकते हैं। तो देखिए मैं आ गया हूँ जियो में, माई जियो ऐप में आ गया हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर। और ये ऐप अगर आपके पास है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, बहुत ही ईजी तरीका है। अगर आपके पास जियो का नंबर है तो ये ऐप में आप लॉगिन कर सकते हैं उस जियो के नंबर के थ्रू, और नहीं है तो डायरेक्टली आप कैसे बुक कर सकते हैं वो मैं ऑलरेडी डेस्कटॉप मोड में बता चुका हूँ। उसको आप आपके मोबाइल में क्रोम में भी सेम तरीके से यूज़ कर सकते हैं। अब हम जाते हैं, देखिए यहाँ पर आपको, आप अभी होम पे हैं, आपको मोबाइल में नहीं जाना है, आपको फाइबर पे क्लिक करना है। ये वाला जो फाइबर ऑप्शन आ रहा है ऊपर, इस पर क्लिक करना है। तो जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पर पूछ लेगा कि आपको लिंक करना है, आपका ऑलरेडी वाईफाई लगा हुआ है वो लिंक करना है या फिर आपको नया बुक करना है। तो हमें तो नया बुक करना है, जैसे कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो नए बुक करना है तो बुक पे क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आप ये आपको प्लान बताएगा। देखिए ये सारे प्लान हैं और आप देख सकते हैं, मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ इसके बारे में, आपको आ, सारे प्लान के बारे में डेस्कटॉप मोड में बता चुका हूँ, तो वो कोई दिक्कत नहीं है। आपको बुक नाउ पे नीचे क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पर वो पिन कोड पूछेगा, तो ये अगर आपकी लोकेशन ऑन होगी तो वो ऑटोमेटिकली ले लेगा पिन कोड, आपको डालने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आपको जो आपका एड्रेस है, बिल्डिंग नेम या सोसाइटी नेम, वो सिर्फ डालना है। तो मैं यहाँ पे एंटर कर देता हूँ जल्दी से। ये देखिए मैंने एंटर कर दिया है और अब मैं, आपको नहीं दिख रहा होगा, ऑब्वियस सी बात है, वो फॉर सिक्योरिटी रीज़न मैंने एंटर कर दिया है। अगर आप ईमेल आईडी डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, ऑप्शनल है, बट मैं रिकमेंड करूंगा ईमेल आईडी ज़रूर डालिए। मैं नहीं डाल रहा हूं क्योंकि मैं एज ए टेस्ट इसको अप्लाई कर रहा हूं। आप ज़रूर डालिए ईमेल आईडी, वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि आपके सारे मेल्स वगैरह अगर आप, आपको कनेक्शन मिल गया बाय चांस तो आपकी जो मेल्स वगैरह हैं वो सारे यहीं पे आएंगे, इसी, इसी मेल आईडी पे आएंगे, तो वो एक अच्छी बात हो जाएगी, आपको सब कुछ डिटेल में पता चल जाएगा। तो मैं सबमिट पे क्लिक करता हूँ और यहीं पे वो बोल देगा कि आपको कनेक्शन मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो इसने बोल दिया देखिए यहाँ पर कि we are coming to your area soon, मतलब कि ये हमारे कनेक्शन हमारे एरिया में आने वाले हैं बहुत जल्दी, बट अभी कनेक्शन नहीं है। बट अगर आपके यहाँ कनेक्शन होगा आपके पिन कोड पे तो वो डायरेक्टली आपको रिक्वेस्ट दे देगा कि आपकी रिक्वेस्ट जो है वो रजिस्टर हो गई है और आपको हमारी तरफ से कॉल आ जाएगा बहुत ही जल्द। तो वो उसके लिए मैं आपको बताता हूँ, मेरे जहाँ पर मेरे एरिया में दूसरे एरिया में रहता हूँ वहाँ पर वो ऑलरेडी जियो है, तो वो कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। एक तो ये हो गया, अगर आपका ऐसा बता रहा है तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते, आपको कनेक्शन नहीं मिलेगा। अगर ऐसा नहीं बता रहा है, बाय चांस अगर आपका कहीं पे एरिया ऐसा है जहाँ पर आपको कनेक्शन मिल रहा है, तो उसके आगे की स्टेप क्या होती है वो भी मैं अभी बताऊंगा आपको। इसको डन कर देना है और कुछ नहीं करना है। अब देखिए अब हम वापस यहाँ पे आ गए हैं और वापस से मैं बुक नाउ पे क्लिक करूँगा। अब नीचे जाएंगे, वापस बुक नाउ पे क्लिक करूँगा। ये एड्रेस ऑटोमेटिकली ले रहा है, इसको हटाओ यहाँ से। मेरे को जो एड्रेस है वो मैन्युअली डालना है, ठीक है। अब मैंने मेरे एड्रेस ले लिया। अब मैं यहाँ पे लगाता हूँ मेरा जो एड्रेस है जहाँ पर मुझे लगाना है। यहाँ पर ये बता रहा है, देखिए एड्रेस के आगे लिखा जाता है Jio Fiber, मतलब कि वो वहाँ पर अवेलेबल है। अवेलेबल है तो क्या करना है, देखिए यहाँ पर मैं जो है अप्लाई करता हूँ, मेरा एग्जैक्ट एड्रेस है वो डाल देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। और इंडिविजुअली सिलेक्ट करना है आपको, कंपनी वगैरह नहीं सिलेक्ट करना है, और यहाँ पर सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे मैं सबमिट पे क्लिक करूँगा, ये देखिए congratulation Jio Fiber is available in your building, और यहाँ पर इस तरह से आने लग जाएगा। और अभी क्या करेंगे, our representative will get in touch with you shortly. ये जब आपका ऑप्शन आ जाएगा इस तरह का, तब आपको यहाँ पर जो है वो कॉल आएगा। उस कॉल में ही आपको सारी डिटेल देनी है, उस कॉल में ही वो आपको सारी डिटेल दे देंगे, Plans की वगैरह सब कुछ उसी कॉल में सब कुछ हो जाएगा। और फिर आपके पास डायरेक्टली जो उनके बंदे होते हैं जियो वाले, वो जो लगाने वाले हैं, वो आके चेक करेंगे कि आपको किस तरह से कनेक्शन मिल सकता है, और उसी टाइम अगर मिलेगा तो वो लगा भी देंगे। तो यही पूरी प्रोसेस होती है Jio Fiber को बुक करने की, इसमें कोई भी अलग तरीका नहीं है। दोनों में मैंने बता दिया, डेस्कटॉप में भी और मोबाइल में भी। तो इसी तरह से आप बुक कर सकते हैं।
तो दोस्तों इस तरह से आप जो है वो जियो का कनेक्शन बुक कर सकते हैं ऑनलाइन। अगर आपके फिजिबिलिटी है तो ज़रूर आपको कनेक्शन मिल जाएगा। और पूरी जानकारी मैं ऑलरेडी वीडियो में दे चुका हूँ। Security Deposit के बारे में भी मैंने वीडियो में बता दिया है ऑलरेडी। अगर आपको फिर भी कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट आ रहा है, कमेंट सेक्शन खुला है आपके लिए, कमेंट सेक्शन में उससे पूछ सकते हैं, जरूर से उसका रिप्लाई करूंगा, आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो बेल आइकन के साथ, ताकि आगे आने वाले वीडियोस आपको मिलते रहें। That's all for this time, thanks for watching.